Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. आज हमारा टॉपिक है राजस्थान का एकीकरण। तो किस तरीके से जो राजस्थान में रियासतें थी वो सभी मिलकर एकीकृत होकर राजस्थान का एक नया रूप जो है वो बदल जाता है। तो ये कैसे बदलता है ये सब कुछ आज हम जानेंगे। तो क्या था, 1946 में ये चीज तो दिखाई देने लगी थी कि भारत की स्वतंत्रता जो है वो अब ज्यादा दूर नहीं है, तो वही असर जो है राजस्थान की रियासतों पर भी दिखने लगा था। तो उस समय राजस्थान में 19 रियासतें थी, 3 ठिकाने थे और एक केंद्र शासित प्रदेश अजमेर और मेरवाड़ा था। ठीक है, तो ये जो रियासतें थी जो कि अलग-अलग बटी हुई थी और ये सभी एकीकृत होके राजस्थान का जो नया रूप जो है वो बदलकर सामने आ जाता है 1 नवंबर 1956 को। लेकिन ये कैसे हुआ, देखिए सबसे पहले जो है जो मेवाड़ के महाराणा थे भूपाल सिंह, इन्होंने 1946 में ही राजस्थान, गुजरात और मालवा, तो यहाँ के राजा महाराजाओं को ये सूचना भेजी कि सभी लोग जो हैं उदयपुर में इकट्ठा हो आकर और यहाँ पर जो है विचार विमर्श किया जाए। ठीक है, तो इनके लिए जो मेवाड़ के महाराणा थे भूपाल सिंह, इन्होंने एक संवैधानिक सलाहकार नियुक्त किया के एम मुंशी को। तो उनकी सलाह पर ही सभी को उदयपुर में आमंत्रित किया गया और उनसे ये कहा गया कि यदि सभी रियासतें जो हैं अगर अपनी एक यूनियन नहीं बनाएंगी तो ये जल्द ही समाप्त हो जाएगी। तो इस चीज के लिए जो महाराणा थे और के एम मुंशी थे, उन दोनों ने ही बहुत ज्यादा जोर दिया सभी राजा महाराजाओं के ऊपर, लेकिन अंतिम रूप से इसका कोई भी परिणाम जो है वो निकलकर सामने नहीं आया। उसके बाद देखिए जयपुर के जो महाराजा मानसिंह आते हैं तो वो बुलाते हैं दोबारा से एक सम्मेलन बुलाते हैं, जहां पर उनकी भी यही मांग होती है कि रियासतों का एक संघ बनाया जाना चाहिए। ठीक है, जिसमें हाई कोर्ट हो, जहां पर जो है उच्च शिक्षा हो, पुलिस हो, ये एक ऐसा संघ जो है वह होना चाहिए। तो उन्होंने ये सम्मेलन में ये सारी चीजें जो है वो बताई और यदि कोई रियासत जो है नहीं भी मिलना चाहती है तो वह अपना पृथक अस्तित्व रख सकती है। ठीक है, और पड़ोस की बड़ी रियासतों में यदि मिलना चाहे तो वहां मिल सकती है, लेकिन इस बारे में उन्हें सोचना होगा। तो भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1947 की धारा 8 के अनुसार भारत की सभी देसी रियासतों से ब्रिटिश प्रभुसत्ता समाप्त कर दी गई थी। उसके बाद रियासतों को अधिकार दिया गया कि वे चाहें तो भारत में मिल सकते हैं, पाकिस्तान में मिल सकते हैं या अपना स्वतंत्र अस्तित्व बनाए रख सकते हैं।
उसके बाद देखिए आखिरकार में 5 जुलाई 1947 को रियासती विभाग की स्थापना हो जाती है और यहाँ पर अध्यक्ष जो हैं वह होते हैं सरदार वल्लभ भाई पटेल। ठीक है, अध्यक्ष हैं रियासती विभाग के और सचिव बनाए जाते हैं वीपी मेनन को। तो इन दोनों की वजह से ही राजस्थान का एकीकरण जो है वह होता है, यानी एकीकरण का श्रेय किसको जाता है? सरदार वल्लभ भाई पटेल को। सर्वप्रथम विलय पर हस्ताक्षर जो है किसने किए थे? बीकानेर के शार्दुल सिंह ने किए थे। तो इंपॉर्टेंट लाइन है अब यहाँ पर कि रियासती विभाग की स्थापना 5 जुलाई 1947 को होती है। इसके अध्यक्ष बनते हैं सरदार वल्लभ भाई पटेल, सचिव बनाए जाते हैं वीपी मेनन को। ठीक है, या पूछा जा सकता है कि एकीकरण का श्रेय किसे जाता है, तो वहाँ पर भी आपका उत्तर होगा सरदार वल्लभ भाई पटेल। और सबसे पहले विलय पर हस्ताक्षर किसने किए? बीकानेर के शार्दुल सिंह ने किए थे। रियासती विभाग के अनुसार केवल वे रियासतें ही अपना स्वतंत्र अस्तित्व बनाए रख सकती थी जिनकी वार्षिक आय एक करोड़ व जनसंख्या 10 लाख या इससे अधिक हो। तो ये ही केवल अपना स्वतंत्र अस्तित्व बनाए रख सकती थी। ठीक है, जिनकी वार्षिक आय एक करोड़ हो और जनसंख्या 10 लाख या इससे अधिक हो, और इससे यदि कम होती हैं तो ये सभी रियासतें जो हैं वो आपस में मिल जाएँगी। राजस्थान में ऐसी चार रियासतें थी जहां की जनसंख्या 10 लाख से भी अधिक थी, और वो थी बीकानेर, जयपुर, उदयपुर और जोधपुर। तो ये चारों जो हैं अपना अस्तित्व यदि अलग से बना के रखना चाहती हैं तो बना सकती थी। स्वतंत्रता प्राप्ति के समय राजस्थान में 19 देसी रियासतें थी, तीन चीफशिप यानी कि तीन ठिकाने थे, कुशलगढ़, लावा और नीमराणा। तो कैसे याद रखोगे? एक शब्द याद रखिएगा, नकल। ठीक है, ना से नीमराणा, का से कुशलगढ़ और ला से लावा। तो नकल शब्द याद रखिएगा, तीन ठिकानों के नाम आपको याद रह जाएँगे। और एक चीफ कमिश्नरी द्वारा प्रशासित केंद्र शासित प्रदेश था अजमेर मेरवाड़ा। राजस्थान का एकीकरण सात चरणों में पूरा हुआ था और इसमें लगने वाला समय था आठ साल सात माह चौदह दिन। तो दोनों ही चीजें याद रखनी है। सबसे पहले देखिए होता है प्रथम चरण, जिसमें मत्स्य संघ का निर्माण होता है 18 मार्च 1948 को। तो देखिए देश के विभाजन के समय क्या था, कुछ जो है वो पाकिस्तान में जाकर मिल जाती हैं रियासतें, कुछ जो है वो भारत में आकर मिलती हैं और सांप्रदायिक दंगे तो भड़क ही रहे थे। वहीं पर अलवर और भरतपुर, ये जो रियासतें थी ये भी दंगों से नहीं बचती हैं। तो भारत सरकार को इस प्रकार की शिकायतें जो हैं वो मिलती हैं कि अलवर में दंगे भड़काने में स्वयं अलवर के जो प्रशासन है उसका हाथ है। तो भारत सरकार जो है वो क्या करती है कि महाराजा जो अलवर हैं इन्हें दिल्ली में नजरबंद कर दिया जाता है और अलवर का प्रशासन जो है वो अपने हाथ में ले लिया जाता है, ठीक है। तो देखिए अलवर की तरह ही भरतपुर में सांप्रदायिक दंगे जो हैं वो हो रहे थे, तो यहाँ पर भी कानून व्यवस्था जो है वो डगमगाई हुई थी। तो यहाँ के जो महाराज होते हैं वो तो खुद ही भरतपुर का प्रशासन जो है वो भारत सरकार को सौंप देते हैं, ठीक है। तो ये दो जिले जो हैं ये मिल जाते हैं मत्स्य संघ में। उसके बाद धौलपुर और करौली, ये तो छोटी-छोटी रियासतें थी, तो ये यहाँ पर मिल जाती हैं क्योंकि इतनी छोटी रियासतें जिनकी जनसंख्या 10 लाख से भी बहुत कम है, तो ये अपना अलग जो है अस्तित्व बनाए नहीं रख सकती थी, तो ये भी इसी में आकर मिल जाती हैं। नीमराना और नीमराना जो है यह भी आकर मिल जाता है, ठीक है। यहाँ पर ये चीज याद रखिएगा, बच्चे जो है वो भूल जाते हैं। अब इन चारों को कैसे याद रखेंगे आप? मत्स्य संघ में कौन से जिले शामिल थे? अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली और नीमराना, यानी ए, बी, सी और डी, ठीक है। अगर आप इंग्लिश में लिखेंगे ए से अलवर, बी से भरतपुर, सी से करौली और डी से धौलपुर, और उसके साथ नीमराना जो है इसे भी याद रखिएगा। मत्स्य संघ नाम के के एम मुंशी के सुझाव पर राज प्रमुख धौलपुर के महाराजा उदयभान और उपराज प्रमुख करौली के महाराज गणेश पाल सिंह को बनाया गया। राजधानी अलवर को बनाई गई और यहाँ पर उद्घाटनकर्ता कौन है? एन वी गॉडविल हैं, प्रधानमंत्री शोभाराम कुमावत हैं, ठीक है। तो ये इन चारों ने मिलकर जो है मत्स्य संघ जो है वो बनाया था और उद्घाटन भारत के जो मंत्री थे, भारत के मंत्री जो थे एन वी गॉडविल, इन्होंने किया था। तो ये चीज याद रखिएगा, ठीक है। और मत्स्य संघ के प्रधानमंत्री हैं शोभाराम कुमावत। तो बहुत ही अच्छे तरीके से जो है ये नोट्स हैं जो कि आपको याद करने में बहुत आसानी होगी। उसके बाद है दूसरा चरण। दूसरे चरण में राजस्थान संघ या जिसको कहें पूर्वी राजस्थान, इसका निर्माण होता है। तो यहाँ पर राजस्थान संघ में किशनगढ़, टोंक, शाहपुरा, कोटा, बूंदी, झालावाड़, प्रतापगढ़, डूंगरपुर, बांसवाड़ा और कुशलगढ़, तो ये सभी रियासतें मिलकर राजस्थान संघ का निर्माण करती हैं। कब करती हैं? 25 मार्च 1948 को। डेट जो है वो याद रखनी है। वहीं मत्स्य संघ का निर्माण हुआ था, कब हुआ था? 18 मार्च 1948 को, ठीक है। वहीं पर कोटा जो है इसको राजधानी बनाया जाता है। और देखिए ये सभी रियासतें जो थी वो ये भी चाहती थी कि यहाँ पर जो है मेवाड़ रियासत जो है वो आकर यहाँ पर मिल जाए, लेकिन मेवाड़ के जो महाराणा थे वो ये सब नहीं चाहते थे। इस निर्णय से वो नाखुश थे और वो अंत तक मिले भी नहीं। और बांसवाड़ा के जो चंद्रवीर सिंह थे, हालाँकि इन्होंने विलय पत्र पर हस्ताक्षर कर दिया था, जो कि दबाव में आकर किया था, और इन्होंने हिचकिचाते हुए बाद में ये लाइन भी कही थी विलय पत्र पर सिग्नेचर करते वक्त कि मैं तो अपने डेथ वारंट पर हस्ताक्षर कर रहा हूँ, ठीक है। तो कुछ रियासतें जो थी वो तो खुश होकर ही मिलती हैं, विलय पत्र पर हस्ताक्षर करती हैं, और कुछ जो है दबाव में आकर करती हैं। राजधानी जो है कोटा को बनाया गया। यहाँ राज प्रमुख भीम सिंह जो कि कोटा के थे, इनको बनाया गया। उप राज प्रमुख बहादुर शाह जो बूंदी के थे, बहादुर सिंह, उन्हें बनाया गया। प्रधानमंत्री यहाँ गोकुल लाल असावा को बनाया गया, जो कि शाहपुरा प्रजामंडल के नेता रहे, ठीक है। शाहपुरा जो कि सबसे छोटी रियासत थी, तो यहाँ के जो नेता थे गोकुल लाल असावा, इन्हें प्रधानमंत्री बनाया गया राजस्थान संघ का। वही उद्घाटनकर्ता एन वी गॉडगिल ही रहे। नेक्स्ट देखिए तीसरा चरण। तीसरा चरण जब आता है, जब मेवाड़ जो है वह राजस्थान संघ में विलय हो जाता है, जो कि दूसरे चरण में होने से इनकार कर रहा था। संयुक्त राजस्थान जो है तृतीय चरण में इसका निर्माण होता है 18 अप्रैल 1948 को। तो यहाँ पर मेवाड़ रियासत को राजस्थान संघ में मिलाया गया और राज प्रमुख मेवाड़ के महाराणा भूपाल सिंह को बनाया गया। तो देखिए मेवाड़ महाराणा द्वारा जैसे ही विलय पत्र पर हस्ताक्षर हो जाता है, उसके तुरंत बाद ही रियासती विभाग जो होता है उसने राज्य के प्रधानमंत्री पद के लिए किसे बुलाया? माणिक्यलाल वर्मा को जो है मनोनीत किया। तो माणिक्यलाल वर्मा जो हैं उदयपुर से जैसे ही लौटते हैं तो संयुक्त राजस्थान के राज प्रमुख जो है भूपाल सिंह जो है इनसे चर्चा करते हैं। तो मेवाड़ रियासत को राजस्थान संघ में मिला दिया जाता है, ठीक है। और इसी दिन 18 अप्रैल को ही पंडित जवाहरलाल नेहरू को उद्घाटन के लिए उदयपुर बुलाया जाता है, ठीक है। और उप राज प्रमुख जो है वो कौन है? कोटा के भीम सिंह। यहाँ राजधानी जो है उदयपुर को ही बनाया जाता है और प्रधानमंत्री कौन है? माणिक्यलाल वर्मा, जो मैंने आपको बता दिया है। तो ये चीजें जो है वो एक एक पॉइंट जो है वो सभी आपको याद करने हैं, ठीक है। ये कुछ भी नहीं छोड़ना है, हर चीज आपको याद रखनी है। कौन उद्घाटन करता है, कौन राज, किसे राजधानी बनाया गया, कौन प्रधानमंत्री है, कौन राज प्रमुख है। अगला है चतुर्थ चरण। चतुर्थ चरण में वृहत राजस्थान का निर्माण किया जाता है 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को। तो देखिए अखिल भारतीय देसी राज्य लोक परिषद की जो सभा है 20 जनवरी 1948 को होती है, जिसमें एक प्रस्ताव लाया जाता है कि जितनी भी रियासतें हैं राजस्थान में उन सभी को मिलाकर वृहत राजस्थान का निर्माण किया जाए, ठीक है। तो जो सरदार वल्लभ भाई पटेल हैं उनकी सहमति से वीपी मेनन ने जोधपुर, बीकानेर और जयपुर यहाँ के राजाओं को विचार विमर्श करके मिलने के लिए कहा कि यहाँ वृहत राजस्थान में मिल जाएँ, इसका निर्माण किया जाएगा। कई बैठकें होती हैं और राजाओं को विलय पत्र पर हस्ताक्षर करने के लिए वीपी मेनन जो है वो मना भी लेते हैं। तो इस बैठक में एक और निर्णय लिया जाता है कि जयपुर के जो महाराजा हैं सवाई मानसिंह, इनको जीवन पर्यंत राज प्रमुख बनाया जाए और उदयपुर के जो प्राचीन राजवंश की मान मर्यादा को ध्यान में रखते हुए महाराणा भूपाल सिंह जो हैं इनको महाराज प्रमुख का सम्मान दिया जाए। तो यहाँ पर वृहत राजस्थान में राज प्रमुख और महाराज प्रमुख दोनों ही बनाए गए, ठीक है। और इस बैठक में राजधानी का जो भी मसला है वो किस पर छोड़ दिया गया? वल्लभ भाई पटेल पर ही छोड़ दिया गया। उसके बाद राजधानी जो है वह जयपुर को बनाया गया था। तो यहाँ पर संयुक्त राजस्थान में देखिए बीकानेर, जयपुर, जोधपुर, जैसलमेर जो हैं वो शामिल हो जाते हैं। इसके बाद जो है लावा जो है, जो कि ठिकाना था, हमने देखा था तीन ठिकाने थे जिसमें नीमराना जो है वह मत्स्य संघ में मिल चुका था और लावा जो है वृहत राजस्थान में मिलता है, ठीक है। और यहाँ पर राजधानी जो है वह वल्लभ भाई पटेल के द्वारा जयपुर बनाई जाती है। राज प्रमुख मानसिंह सेकंड जो जयपुर के हैं, महाराज प्रमुख भूपाल सिंह उदयपुर के, इन्हें बनाया जाता है और प्रधानमंत्री हीरालाल शास्त्री को बनाया जाता है। और वृहत राजस्थान के निर्माण के तहत ही सत्यनारायण राव समिति की सिफारिश पर पाँच विभाग बनाए गए। शिक्षा विभाग जो है वो बीकानेर में बनाया गया, उच्च न्यायालय जोधपुर में बनाया गया, वन विभाग कोटा में बनाया गया, कृषि विभाग भरतपुर में बनाया गया और खनिज विभाग उदयपुर में बनाया गया, ठीक है। तो एक भी लाइन ऐसी नहीं है जो कि आपको नहीं पढ़नी है या नहीं समझनी है या याद नहीं करनी है, सभी कुछ आपको लर्न करना है। पांचवा चरण जो है संयुक्त वृहत राजस्थान, ठीक है। पहला चरण कौन सा था? मत्स्य संघ। दूसरा चरण राजस्थान संघ। तीसरा चरण था संयुक्त राजस्थान। चौथा हमने अभी देखा वृहत राजस्थान, जिसमें विभिन्न रियासतें जो हैं वो विलय पत्र पर हस्ताक्षर करती हैं और जो भी सदियों पुरानी जो राजशाही है वो समाप्त हो जाती है, ठीक है। अब संयुक्त वृहत राजस्थान जो कि पांचवा चरण है, 15 मई उन्नीस सौ उनचास को इसका निर्माण होता है। वृहत राजस्थान में मत्स्य संघ जो है इसको मिला दिया जाता है और शंकर देव राय समिति की सिफारिश पर यह होता है। याद रखना, एग्जाम में ये पूछा गया है कि संयुक्त वृहत राजस्थान में वृहत राजस्थान में मत्स्य संघ को किसकी सिफारिश पर मिलाया गया, तो शंकर देव राय समिति की सिफारिश पर मिलाया गया। तो यहाँ पर प्रधानमंत्री जो है मत्स्य संघ के शोभाराम कुमावत को शास्त्री मंत्रिमंडल में मिला दिया गया। छठवां चरण में राजस्थान जो है 26 जनवरी 1950 को अपने अस्तित्व में आ जाता है। सभी रियासतें जो थी वो शामिल हो चुकी थी कुछ एक को छोड़कर, और जो भी राजस्थान में सदियों पुरानी राजशाही थी वो समाप्त हो गई थी। कुछ एक जगह थी जहाँ पर केवल राज प्रमुख जो है वो पद जो है वह रह गया था, ठीक है। तो यहाँ पर जो आबू देलवाड़ा था ये क्या था, एक पर्यटन स्थल था। तो गुजरात के नेता चाहते थे कि ये जो है कहाँ पर आकर मिल जाए, यहाँ गुजरात में आकर मिल जाए। वहीं पर सिरोही जो थी उनकी जनता भी मांग कर रही थी, सिरोही जो है इसको बंबई में ना मिलाकर और इसे संयुक्त राजस्थान में मिलाया जाए। तो इसी वजह से सिरोही को जो यहाँ की जनता विद्रोह कर रही थी तो इनको मिला दिया जाता है संयुक्त वृहत राजस्थान में, ठीक है। और आबू देलवाड़ा को बंबई प्रांत में मिला दिया जाता है। नेक्स्ट देखिए अंतिम चरण है सप्तम चरण, वर्तमान राजस्थान, जो कि 1 नवंबर 1956 को पूरा हो जाता है। और इसको कितना टाइम लगा था, मैंने आपको बताया था कि यहाँ तक आते आते लगता है 8 साल 7 माह और 14 दिन। तो राज्य पुनर्गठन आयोग की सिफारिश पर फैजल अली की अध्यक्षता में, राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष कौन है? फैजल अली, ठीक है। इनकी अध्यक्षता में माउंट आबू, देलवाड़ा, अजमेर मेरवाड़ा जो कि केंद्र शासित प्रदेश था, उसके अलावा सुनील टप्पा, इसको भी राजस्थान में विलय कर दिया जाता है। और कोटा का जो सिरोज है उप विभाग है उसे मध्य प्रदेश में दे दिया जाता है। यहाँ राज प्रमुख, महाराज प्रमुख का पद जो है वो समाप्त कर दिया जाता है। उसके स्थान पर क्या आ जाता है, राज्यपाल का पद आ जाता है। तो अब नए राज्यपाल जो है वो बनते हैं गुरुमुख निहाल सिंह। तो प्रथम राज्यपाल कौन है? गुरुमुख निहाल सिंह हैं। और यहाँ मुख्यमंत्री बनते हैं मोहनलाल सुखाड़िया। प्रथम मनोनीत मुख्यमंत्री जो हैं वो हैं हीरालाल शास्त्री और निर्वाचित मुख्यमंत्री हैं टीकाराम पालीवाल, ठीक है। याद रखिएगा कि निर्वाचन हुआ था उसके बाद मुख्यमंत्री बने टीकाराम पालीवाल। और पूछा जा सकता है कि एकीकरण के वक्त जो है मुख्यमंत्री कौन बने? मोहनलाल सुखाड़िया। अब देखिए कुछ इंपॉर्टेंट जो है लाइन हो सकता है एग्जामिनर पूछ ले, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ी रियासत कौन सी थी उस वक्त? जोधपुर थी। सबसे धनी रियासत जयपुर थी। सबसे छोटी रियासत शाहपुरा थी। सबसे नवीन रियासत थी टोंक, ठीक है। तो ये कुछ चीजें याद रखिएगा। और राजस्थान को स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद बी श्रेणी में रखा गया।
19 जुलाई 1948 को लावा ठिकाने को केंद्र सरकार के आदेश पर जयपुर रियासत में शामिल कर दिया गया, जिसे वृहत राजस्थान में शामिल किया गया था। वीपी मेनन की पुस्तक है, देखिए, the story of the integration of Indian states. Chandraveer Singh, देखिए, बांसवाड़ा के जो महारावल थे, इन्होंने जब सिग्नेचर किए थे तो क्या कहा था कि मैं अपने डेथ वारंट पर हस्ताक्षर कर रहा हूँ। तो एग्जाम में यदि ये जो लाइन है आ जाए कि मैं अपने डेथ वारंट पर हस्ताक्षर कर रहा हूँ, तो राजस्थान के एकीकरण के समय ये शब्द किसने कहे थे? तो बांसवाड़ा के महारावल चंद्रवीर सिंह ने ये कहा था। वहीं राजस्थान निर्माण की प्रक्रिया जो है 1948 से प्रारंभ होती है और 1956 को पूरी होती है। यह 18 मार्च 1948 से प्रारंभ हुई और 1 नवंबर 1956 को संपूर्ण हुई। तो ये आपका टॉपिक होता है राजस्थान का एकीकरण का बिल्कुल कंप्लीट। आप चाहे फर्स्ट ग्रेड का एग्जाम दो, second grade का दो या फिर आरएएस तक का दो, वहां पर जितने भी फैक्ट हैं वो यहाँ आपके नोट्स में मिल रहे हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.